Hello student, welcome to my channel Gyapan Academy. So आज के इस वीडियो में हम इंग्लिश ग्रामर के Articles A An the के प्रयोग और उसके कुछ उदाहरण के बारे में बात करने वाले हैं। So let's go to start. So student, सबसे पहले हम लोग Articles कितने तरह के होते हैं ये जान लें। Articles तीन तरह के होते हैं। पहला का नाम ए देंगे, दूसरा का नाम एन और तीसरा का नाम द देंगे। A An को Hindi में लिखेंगे एक और द को Hindi में लिखेंगे वहीं। अब इस Articles का प्रयोग होता कहाँ है, यानी A An the का प्रयोग कहाँ होता है, तो हम लिखेंगे यूज टू मॉडिफाई नाउन। क्या समझा आपने? नाउन को संबोधित करने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है, मॉडिफाई करने के लिए यानी संबोधित करने के लिए या बताने के लिए कि A An the के बाद आने वाला वर्ड नाउन ही होता है। आंख बंद करके आप किसी भी बच्चे को गाइड कर सकते हैं कि बेटा A An the के बाद आने वाला वर्ड नाउन ही होगा, दूसरा कुछ नहीं होगा। अब हम बात करते हैं कि कब हम ए का प्रयोग करें और कब एन का प्रयोग करें। तो A An के प्रयोग करने से पहले आपको ये पता होना चाहिए कि ए से लेकर जेड तक कितने अल्फ़ाबेट लेटर होते हैं। तो टोटल 26 लेटर होते हैं बाबू। ए से लेकर जेड तक, ए बी सी डी ऐसे करके पढ़ो ना, 26 लेटर होते हैं। इन 26 लेटर में से 5 लेटर को निकालना है। कितने? 5 लेटर को निकालना है। और वो 5 लेटर कौन सा होगा? ए ई आई ओ यू। और मैं सबसे पहले 5 ही लेटर के बारे में क्यों बात किया, क्योंकि ये आसान है समझने के लिए आपको। ए ई आई ओ यू, और इसको हम कहते हैं, इस 5 लेटर को कहते हैं, 5 लेटर्स को वोवेल लेटर, वोवेल लेटर्स कहते हैं। क्या नाम देते हैं? वोवेल लेटर्स कहते हैं। इस 5 लेटर को हम वोवेल लेटर्स कहते हैं। और इस 5 लेटर से बनने वाले जो भी नाउन वर्ड होंगे, ध्यान रखिएगा, जैसे ए से एप्पल, ई से एलिफेंट। तो स्टूडेंट, इस 5 लेटर से बनने वाले जो भी नाउन वर्ड होंगे उसके ठीक पहले अगर सिंगुलर काउंटेबल नाउन दर्शाना है तो हम एन का प्रयोग करेंगे। जैसे यहाँ एग्जाम्पल An एप्पल। अगर ई से बनने वाले काउंटेबल नाउन है एलिफेंट, तो हम यहाँ एन प्रयोग करेंगे। यानी एक नाउन की अगर बात करने की बात आए तो हम इसमें ए को प्रयोग ना करके हम एन का प्रयोग करेंगे। यहाँ आपको क्लियर हो गया कि ए ई आई ओ यू से बनने वाले नाउन वर्ड के पहले एन का प्रयोग होगा। इंकपॉट हो, ऑरेंज हो, अम्ब्रेला हो, अगर एक दवात की बात किया जाए, एक संतरा की बात किया जाए, एक अम्ब्रेला की बात किया जाए, माने एक छाता की बात किया जाए, तो हम एक नाउन को दर्शाने के लिए हम ए का प्रयोग ना करके एन का प्रयोग करेंगे। यहां आपको क्लियर हो गया। अब हम आगे बढ़ते हैं। तो स्टूडेंट एन का प्रयोग हम तो यहाँ सीख गए, अब हम बात करेंगे कब ए का प्रयोग करें, ठीक है। यानी यहाँ हम एन के प्रयोग को बता दिए हैं। अब हम बात करेंगे कि कब हम ए का प्रयोग करेंगे। तो आप तो एन का प्रयोग जान गए ना कि इस पांच लेटर से बनने वाले नाउन वर्ड के पहले एन का प्रयोग होगा। अब इस पांच लेटर को छोड़ दीजिए, यानी 26 में पांच लेटर निकल गए, बचे हुए 21 लेटर यानी 21 लेटर्स अल्फाबेट के 21 लेटर्स जो बच गए, यहाँ तो लिखेंगे तो समय लगेगा, लेकिन जो 21 लेटर्स बच गए, जैसे कि जैसे लाइक बी, यानी ए को छोड़ दीजिए तो बी बचा, सी लिखेंगे, डी भी लिखेंगे, उसके बाद से ई नहीं लिखेंगे क्योंकि ई तो हम इस वोवेल लेटर के अंदर लेकर चले गए हैं, ई छोड़ करके एफ लिखेंगे, इसी तरह कर करके हम जेड तक लिखेंगे। स्टूडेंट 21 लेटर्स जो बचते हैं उस 21 लेटर से बनने वाले जो भी नाउन वर्ड होंगे, जैसे कि हम एक एग्जाम्पल ले लें, एग्जाम्पल जैसे बुक, तो यहां पर लगेगा ए। क्यों लगेगा? क्योंकि वॉवेल लेटर से शुरू होने वाले नाउन वर्ड के पहले हम एन का प्रयोग करते हैं, लेकिन इस पांच को आप बिल्कुल चर्चा करना ही बंद कर दें। इन पांच को छोड़कर बचे हुए जो लेटर हैं जिसको हम नाम देते हैं consonant letter, consonant letters. Student इस पांच लेटर का नाम मैंने यहाँ वोवेल लेटर्स नाम रखा, और 21 लेटर्स जो इस पांच को छोड़कर बच गए इसका नाम तो कुछ होना चाहिए ना, तो इसका नाम हमने कॉन्सोनेंट लेटर्स रख दिया। और इस कॉन्सोनेंट लेटर से बनने वाले जो भी नाउन वर्ड होंगे उसके पहले ए का प्रयोग होगा, यानी उसको सिंगल दर्शाने के लिए, एक बताने के लिए हम ए का प्रयोग करेंगे, एन का प्रयोग नहीं करेंगे। जैसे दूसरा एक और एग्जाम्पल ले लेते हैं, ये तो हो गया यहाँ कैट, यानी एक बिल्ली की अगर बात करना है तो यहाँ ए प्रयोग होगा। उसी तरीके एक कुत्ते की बात करना है तो यहाँ क्या हो जाएगा बाबू, ए हो जाएगा। यहाँ आपको क्लियर हो गया ना कि कॉन्सोनेंट लेटर से बनने वाले जो नाउन वर्ड होते हैं उसको एक, एक दर्शाने के लिए यानी सिंगल दर्शाने के लिए हम ए का प्रयोग करेंगे। अब हम बात करते हैं आगे कि द का प्रयोग किस तरह किया जाता है और कहाँ किया जाता है। तो चलिए हम अब द के प्रयोग को समझते हैं। स्टूडेंट, यहाँ हम जब हिंदी लिखें तो आपको समझ में आ जानी चाहिए, अगर नहीं आया होगा तो मैं बता देना चाहता हूँ। द का प्रयोग वहीं के लिए किया जाता है, यानी बिल्कुल वहीं, वो छोड़कर दूसरा नहीं। यानी अगर ताजमहल के बारे में बात कर रहे होते हैं तो बिल्कुल ताजमहल यानी रेड फोर्ट नहीं। अगर आप किसी स्पेसिफिक यानी किसी विशिष्ट और एग्जैक्ट किसी वस्तु के बारे में बात कर रहे होते हैं तो उसके पहले द का प्रयोग हुआ। यानी गाय, यानी गाय को छोड़कर मैं भैंस की बात नहीं कर रहा हूं, तो यहां पर क्या होगा, द का प्रयोग होगा। यानी कि किसी भी एग्जैक्ट और स्पेसिफिक नाउन वर्ड के पहले द का प्रयोग होगा। जैसे कि अगर भैंस की बात कर रहे हैं तो द बुफेलो होगा, काऊ के बारे में बात कर रहे हैं तो द काऊ होगा, ताजमहल के बारे में बात करें द ताजमहल होगा, रेड फोर्ट के बारे में बात कर रहे हैं यानी वो छोड़कर दूसरा किसी के बारे में बात नहीं कर रहे हैं तो द रेड फोर्ट हो जाएगा। किसी व्यक्ति के बारे में बात कर रहे हैं द मैन हो जाएगा। इस तरीका से किसी भी स्पेसिफिक नाउन के बारे में हम जब बात कर रहे होते हैं तो बच्चों उसके पहले द का प्रयोग होगा। जैसे इसका एग्जाम्पल ले लेते हैं, ताजमहल के पहले हम द का प्रयोग करेंगे, द ताजमहल। रेड फोर्ट के पहले क्या होगा, द प्रयोग होगा, इसके पहले द प्रयोग होगा। यहां आपको क्लियर हो गया ना कि किसी भी स्पेसिफिक नाउन वर्ड के पहले द का प्रयोग होगा। अब हम इसका एक और बहुत ही इंपॉर्टेंट और बहुत ही अहम जानकारी आपको देना चाहेंगे। बहुत लोग आपसे पूछते हैं या नहीं पूछते हैं तो पूछेंगे भी कि कब द को द और कब उच्चारण में इसको दी बोला जाता है। तो यहाँ हम आपको क्लियर कर देना चाहते हैं, या आप हमेशा के लिए याद कर लीजिएगा। द का प्रयोग द उच्चारण करते समय ये ध्यान में रखना है कि जब भी कॉन्सोनेंट लेटर वर्ड से बनने वाले नाउन वर्ड होते हैं, कॉन्सोनेंट लेटर मतलब ए ई आई ओ यू को छोड़कर 21 लेटर से बनने वाले जो नाउन वर्ड होते हैं उसके ठीक पहले जो अगर द का प्रयोग करते हैं तो इसका उच्चारण द होगा। रेड फोर्ट है तो ए ई आई ओ यू को छोड़कर 21 लेटर्स में से टी है, आर है, तो टी से ताजमहल, आर से रेड फोर्ट, तो इसका उच्चारण जब हम इसका प्रयोग द करेंगे तो इसका उच्चारण हम द ही करेंगे। लेकिन A E I O U vowel letter से बनने वाले नाउन वर्ड जैसे कि एलिफेंट की अगर बात करें एलिफेंट की, तो क्या हम इसको, इसका उच्चारण द ही करेंगे? नहीं, द लिख करके इसका उच्चारण हम दी करेंगे। उसी तरीका से अगर हम ऑरेंज की बात करें, ऑरेंज, तो हम क्या करेंगे, अगर एक संतरे की कहानी की बात आप बता रहे हैं कि संतरा होता क्या है और संतरा एक व्यक्ति मतलब उसको कैसे इस्तेमाल करता है, अगर संतरा के बारे में कहानी बता रहे होते हैं एग्जैक्ट, तो आप इस द का उच्चारण दी करेंगे, यानी ए ई आई ओ यू से बनने वाले जो भी नाउन वर्ड होंगे उसके पहले द का उच्चारण द नहीं बल्कि दी किया जाएगा। यहाँ आपको क्लियर हो गया। तो चलिए आज के इस वीडियो में A An the के प्रयोग के बारे में आपने समझा, इसके कुछ उदाहरण भी समझा, आपकी यहाँ कंसेप्ट क्लियर हो गई। आगे वीडियो का इंतजार करें तो TheEnglish Grammar के कुछ और भी टॉपिक लेकर के हम वीडियो बनाएंगे। तब तक के लिए बाय बाय।